C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass. सफ़ा नंबर दस, सबक नंबर दो, पौधों की परी। इतवार को हम सब बच्चे नज़दीक के बागीचे में गए। वहाँ सबने आँख मिचौली खेली और बैतबाजी की। बहुत मज़ा आया। फिर बाजी ने कहा, आओ मैं तुम्हें एक नया खेल सिखाती हूँ। हमने पिछले कैंप में इसे खेला था। मैं बन जाती हूँ पौधों की परी। पौधों की परी जिस चीज़ का नाम लेगी तुम्हें उसे छूना होगा। बाजी ने खेल शुरू किया। वो बोली, पौधों की परी कहती है किसी पौधे को छू लो। इतना सुनते ही सब बच्चे पौधों को छूने भागे। यहाँ एक तस्वीर दी गई है। इस तस्वीर पर बागीचे को दिखाया गया है। यहाँ एक नीम का पेड़ है, गेंदे के पौधे हैं और कुछ मुख्तलिफ पौधे और घास हैं। यहाँ चार बच्चे हैं और उनकी बाजी। यहाँ चार बच्चे हैं और उनकी बाजी मौजूद हैं। पहली बच्ची अम्मू क्यारी में लगे गेंदे के पौधे को पकड़कर बैठ गई। शबनम ने चमेली की बेल को छू लिया। दयाराम नीम के पेड़ को पकड़कर खड़ा हो गया। माइकल ने मेहंदी की झाड़ी को छू लिया। बच्चों से इस बारे में गुफ्तगू की जा सकती है कि उनके यहाँ आँख मिचौली, बैतबाजी वगैरह खेलों को किस नाम से पुकारते हैं। सफ़ा नंबर ग्यारह। बाजी बोली, अरे वाह, सबने एक एक पौधे को छू लिया। जरा देखो तो सबके पौधे कितने मुख्तलिफ हैं। शबनम बोली, दीदी आप भी तो छोटे छोटे पौधों पर बैठी हैं। सोचो तो बाजी किन पौधों पर बैठी होंगी। खेल फिर शुरू हुआ। अब पौधों की परी ने कहा, एक ऐसे पेड़ को छुओ जिसका तना या तो बहुत मोटा हो या बहुत पतला हो।
यहाँ दो तस्वीर दी गई हैं, जिसमें एक मोटे तने को अम्मू, शबनम और दयाराम ने थामा हुआ है। दूसरी तस्वीर में माइकल ने एक पतले तने को थामा हुआ है। बच्चे फिर भागे मोटे और पतले तने वाले पेड़ों को छूने के लिए। क्या तुमने कोई ऐसा पेड़ देखा है जिसका तना तस्वीर में दिखाई दे रहे पेड़ों के तने जैसा मोटा हो? माइकल को खेल बड़ा दिलचस्प लगने लगा। उसने सोचा कि परी कितनी खुशकिस्मत है। खेल में परी सब बच्चों पर अपना हुक्म चला सकती है। वो बोला, अब मैं बनूँगा पौधों का परी। सब बच्चे जोर से हंस पड़े और बोले, लड़का परी। अब वो नई परी के हुक्म का इंतजार करने लगे। माइकल बोला, सब बच्चे जल्दी से मुझे कुछ patte ला कर दो। बाजी ने कहा, लेकिन ख्याल रहे, तोड़कर नहीं। सब दौड़ पड़े और जो patte नीचे पड़े मिले उन्हें उठा लाए। ये खेल बच्चे खुद खेलकर पेड़ पौधों के तनों को देख पाएंगे। मुख्तलिफ बच्चे अगर पौधों की परी बनेंगे तो बेहतर होगा, क्योंकि वो खुद दर्जा बंदी की बुनियाद मुंतखब करेंगे। सफ़ा नंबर बारह। क्या सभी पत्तों के रंग, शक्ल और किनारे एक तरह के हैं? यहाँ एक तस्वीर दी गई है। इस तस्वीर में मुख्तलिफ patte दिखाए गए हैं। नीम, पीपल, मनी प्लांट की मुख्तलिफ किस्में और कमल के फूल का पत्ता दिखाया गया है। इन सभी पत्तों के रंग मुख्तलिफ हैं। कुछ गहरे हरे हैं तो कुछ बैंगनी, कुछ लाल और कुछ पीले रंग के हैं। दयाराम ने कहा, मुझे तो पता ही नहीं था कि patte इतनी तरह के होते हैं। देखो, कोई गोल है, कोई लंबा और कोई तिकोना। अम्मू बोली, इन सब के रंग भी कितने मुख्तलिफ हैं। कोई हल्का हरा है, कोई गहरा हरा, कोई पीला और कोई लाल और बैंगनी। एक पत्ता ऐसा भी है जो हरा है, पर इस पर सफ़ेद धब्बे हैं।
शबनम बोली, देखो पत्तों के किनारे भी तो कितने हैं। किसी पत्ती का किनारा सीधा है तो किसी का कटा फटा। कुछ के किनारे तो आरी की तरह हैं। अम्मू और शबनम एक साथ ज़ोर से बोली, अब मैं भी बनूँगी पौधों की परी। अब मैं बनूँगी पौधों की परी। बाजी ने कहा, अगले इतवार को बनना, अब घर जाने का वक्त हो गया है। रास्ते में बाजी ने सब बच्चों को एक नज्म सुनाई। सफ़ा नंबर तेरह। इस सफ़े पर एक नज्म दी गई है, जिसके चारों तरफ़ मुख्तलिफ़ किस्म के पत्तों के खाके बने हुए हैं। नज्म का उन्वान है patte. हरे हरे और गीले ढीले, लाल बैंगनी और कुछ पीले, तरह तरह के होते patte, बड़ी तरह के होते patte, कुछ हाथी के कान जैसे, फड़फड़ाएँ शैतान के जैसे, कटे फटे कुछ मुड़े तुड़े से, खाएँ कुछ को पान के जैसे, सुबह सवेरे बड़े अंधेरे, ओस के आँसू रोते patte, लगे कोई तितली कोई भौरा, रुएदार कोई बिल्कुल कोरा, बने कोई सूख के काटा, कोई पिचक कर बने कटोरा, साए साए सन सन फड़ फड़, हवा चले तो करते बड़बड़, दिन भर रहते हैं खिले खिले से, सूरज के संग सोते patte, तरह तरह के होते patte, बड़ी तरह के होते patte. विजेंद्र पाल सिसोदिया, हिंदी से तर्जुमा। बच्चों को नज़में पढ़ना और गाना पसंद है। ज़बरदस्ती उन्हें याद करने के लिए मजबूर न किया जाए। बेहतर होगा कि सभी बच्चे क्लास में मिलकर गाएँ। सफ़ा नंबर चौदह। नज़्म के चारों तरफ़ बने पत्तों में रंग भरो। कुछ patte जमा करो, जैसे लीमू, आम, नीम, तुलसी, पुदीना, हरा धनिया। इन पत्तों को मसलो और उनकी महक सूंघो। क्या सभी पत्तों की महक एक सी है? क्या तुम सिर्फ महक से उन पत्तों को पहचान सकोगे? देखो कितनी खूबसूरत तस्वीर है। हाँ, ये सूखे patte से ही बनी है। इस सफ़े पर तीन तस्वीर दी गई हैं जो कि मुख्तलिफ़ पत्तों की मदद से बनाई गई हैं।
एक तस्वीर में एक लंबी चोंच वाला परिंदा है। दूसरी तस्वीर में हाथी का चेहरा उसकी सूंड के साथ बनाया गया है। तीसरी तस्वीर एक चूहे की है। तुम भी अब सूखे पत्तों से अलग-अलग जानवरों की तस्वीरें अपनी कॉपी में बनाओ। यहाँ पर आपको जगह दी गई है कि आप सूखे हुए पत्तों से कुछ तस्वीर बना सकें। मशहूर फनकार विष्णु चिंचालकर इंदौर, मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। इस तरह सूखे पत्तों से बेहतरीन तस्वीरें बनाते थे। ये तस्वीरें भी उन्हीं से मुतासिर होकर बनाई गई हैं। सफ़ा नंबर पंद्रह। बाजी ने सबको पत्तों और पत्तियों की छाप लेना भी सिखाया। देखो कैसे। एक कागज़ और मोमी रंग या रंगीन पेंसिल लो। patte को मेज़ या ज़मीन पर रखो। ख्याल रहे जिस तरफ patte की नसें उभरी हुई हैं उसे ऊपर की तरफ रखना है। कागज़ को patte पर रखो। अब हल्के हाथ से patte पर मोमी रंग या पेंसिल फेरो। patte और कागज़ को हिलाना नहीं। सफ़े की दाईं जानिब एक patte का खाका दिखाया गया है जिसे मोमी रंग से बनाया गया है। अब इसी तरह किसी तने की छाप लो। इसके लिए एक कागज़ को पकड़कर तने पर रखो और उस पर रंग भरो। देखो तुम्हारे कागज़ पर तने की छाप बन गई। अब एक दूसरे की अब एक दूसरे की बनाई छाप को देखो। क्या सब पेड़ों की छाप एक जैसी है? कौन से patte की छाप अच्छी बनी? किस पेड़ की छाप लेना मुश्किल था? क्यों? सफ़े की बाईं जानिब एक बच्ची तने पर कागज़ रखकर उसकी छाप ले रही है। सफ़ा नंबर सोलह। तस्वीर को देखो और इन चीज़ों के नाम बताओ जिन पर पत्तों और फूलों के नक्शे और प्रिंट बने हुए हैं। यहाँ एक कमरे की तस्वीर दिखाई गई है जिसमें एक दीवान है, उस पर एक चादर बिछी हुई है। चादर पर पीपल के patte और हाथी बना हुआ है। इस दीवान पर दो गौ तकिए भी हैं।
इन गौतकियों के गिलाफ पर कमल के फूल बने हुए हैं। इस दीवान पर एक बच्ची बैठी है, जिसके पजामे पर तीन पत्तियों के फूल बने हुए हैं। दीवान की पिछली दीवार पर एक तस्वीर बनी हुई है, जिसके फ्रेम पर मुख्तलिफ़ पत्तियाँ बनी हुई हैं और फ्रेम के अंदर जो तस्वीर है वो कमल के फूल और उसके पत्तों की है। दीवान के पीछे एक खिड़की भी है, जहाँ से एक दरख्त के कुछ तने नज़र आ रहे हैं। खिड़की पर लगे पर्दे पर कुछ मुख्तलिफ़ डिज़ाइन बने हुए हैं। इसके अलावा दीवान के सामने पड़े कालीन पर बुनाई के ज़रिए कुछ फूल बनाए गए हैं। पेड़ पौधों के बारे में मज़ीद मालूमात करने के लिए बच्चे अपने बुज़ुर्गों, किसी किसान या माली से बातचीत कर सकते हैं और क्लास में उस पर तबादला ख़याल करें। सफ़ा नंबर सत्रह। अपने घर में देखो किन किन चीज़ों पर फूल पत्तियों के नमूने बने हैं, उनके नाम लिखो। डैश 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 डैश। तुमने बहुत से पेड़ पौधे देखे हैं, उनमें से तुम कितनों के नाम जानते हो, उनके नाम लिखो। डैश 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 डैश। ऐसे पेड़ पौधों के नाम लिखो जिनको तुमने कभी नहीं देखा, लेकिन उनके नाम सुने हैं। डैश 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 डैश। किसी बुज़ुर्ग से मालूम करो कि क्या कुछ ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो उस वक्त होते थे जब वो छोटे थे, लेकिन अब वो दिखाई नहीं देते। क्या कोई ऐसे पौधे हैं जो पहले नहीं थे, लेकिन अब दिखाई देते हैं? पेड़ से दोस्ती। अपने स्कूल या घर के Aas Pass कोई एक पेड़ तलाश करो और उससे दोस्ती करो। एक लंबी दोस्ती। ये किस चीज़ का पेड़ है? अगर नहीं मालूम हो तो बड़ों से पूछो। क्या तुम अपने दोस्त पेड़ को कुछ खास नाम देना चाहोगे? क्या रखोगे उसका नाम? किसी एक पेड़ से रिश्ता बनाने के लिए बच्चों की हौसला अफजाई करें। पेड़ का ख्याल रखें, मसलन उसे पानी देना, उसकी देखभाल करना, उसको बहुत गौर से देखना वगैरह। इस तरह के माहौल के साथ उनकी उनसियत बढ़ेगी। सफ़ा नंबर अट्ठारह। क्या ये पेड़ फूल या फल देता है? बताओ कौन सा? इस पेड़ के पत्ते कैसे हैं? क्या इस पेड़ पर चिड़िया या दूसरे जानवर रहते हैं? कौन कौन से? अपने दोस्त पेड़ के बारे में और बहुत सी मालूमात हासिल करो और सभी को बताओ।
अपने किसी दोस्त पेड़ की तस्वीर नीचे बनाओ और रंग भरो। यहाँ आपको खाली जगह दी गई है और सफ़े के आखिर में सूखे पत्तों के ज़रिए बनाए गए चूहे की तस्वीर दिखाई गई है। चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का दूसरा सबक यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.